आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमारे को दो liquids दे रखे हैं ए और बी, जिसमें ए का वेपर प्रेशर हमें दे रखा है, that is the pure vapour pressure, जो कि है 0.658 bar, और बी का हमें दे रखा है 0.264 bar. और ये एक आइडियल सोल्यूशन की कंडीशन हमें दे रखी है। हमें बताना है मोल फ्रैक्शन ऑफ ए जब दोनों Solutions का पार्शियल प्रेशर इक्वल होगा। तो सिंपल भाषा में what we are given with, we are given with P naught A. P naught A is 0.658 bar and P naught B, P naught B is 0.264 bar. और मुझसे पूछा क्या है, इनके ऐसा मोल फ्रैक्शन बताना है कि जब इनके पार्शियल प्रेशर इक्वल हो। So I know P A is equal to P naught A chi A and P B is equal to P naught B chi B. Let's say that let's take chi A as chi and then chi B will become 1 minus chi. ऐसा क्यों? क्योंकि chi A plus chi B should be equal to 1, यान-, यानी कि chi A और chi B को जोड़ने पर हमारे को 1 मिलेगा, इसलिए मैं chi B को 1 माइनस chi लिख सकता हूं। और जहां तक है हमें क्वेश्चन है दे रखा है P A is equal to P B, यानी P naught A chi A is equal to P naught B chi B. P naught A की वैल्यू मैं भरता हूं 0.658, chi A is chi, P naught B की वैल्यू मैं भरता हूं 0.264 इंटू में 1 minus chi, that is 0.658 chi minus sorry plus 0.264 chi is equal to 0.264। Solve करके, सॉल्व करके मुझे मिलेगा 0.922 काई।
is equal to 0.264। So chi की वैल्यू आएगी 0.264 अपॉन में 0.922। ऑन फर्दर सॉल्विंग मैं इनको डिवाइड जब करूंगा तो मुझे मिलेगा chi is equal to 0.286। और क्योंकि ये जो मैंने काई लेट करा था, काई ए को काई लेट करा था, तो chi A is equal to 0.286 and chi B will be equal to 1 minus 0.286, that is 0.714. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।